नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का क्या विषय है, देखिए पिछली वीडियो में हम लोगों ने बातें की थी विद्युत विभव के बारे में। ये एक फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स है और ये रिवीजन कोर्स किस चीज़ का हिस्सा है आपको बता दें कि कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए मैं अभिनव तुषांशु पांडे आप लोगों को ये पढ़ा रहा हूँ। इसके साथ साथ गणित, जीव विज्ञान, रसायन, इन सारे सब्जेक्ट्स पर और साथ ही कक्षा 10वीं की बोर्ड की सारी सारे विषयों पर जो है हम आपको परीक्षा की तैयारी करा रहे हैं। ये परीक्षा के कंटेंट आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से हमारे एप्लीकेशन में भी मिल जाएंगे। अगर आप यूट्यूब में ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को शुरू से देखें, ब्लू ब्लूप्रिंट डिस्कशन से लेकर अभी तक की सारी यात्रा आपकी जो है हमारे साथ साथ चलनी चाहिए। और अगर आप एप्लीकेशन पर जो है लॉगिन करके फिर वहाँ से ये वीडियोस देखते हैं तो आपको एक फ़ायदा होगा कि आपको ये सारे के सारे वीडियोस किस वीडियोस के अलावा माइंड मैप मिलेगा, शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी और इसके साथ साथ करियर काउंसलिंग के लिए भी हमारे पास में बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं। तो चलिए आगे बढ़ेंगे। हमारी आज का विषय, आज की चर्चा का विषय, जैसा कि पिछली बार पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि विद्युत विभव हो गया, अब धारिता की ओर बढ़ेंगे। धारिता के लिए जो है आइए शुरुआत करते हैं। संधारित्र का सिद्धांत। यहाँ पर जो है हम एक विशेष बात की चर्चा करेंगे। मान लेते हैं कि हम लोगों ने मान लेते हैं कि हम लोगों ने क्या किया कि एक एक चालक ले लिया। अब इस चालक पे हम जैसे ही कोई आवेश डालते हैं, मान लेते हैं हम लोगों ने क्यू आवेश डाला, तो इस आवेश को डालने के कारण दो चीज़ें होती हैं। पहला कि इसके सतह पर, क्योंकि ये जो है एक चालक है तो चालक के भीतर कोई आवेश नहीं होता, सारा का सारा आवेश इसकी सतह पर फैल जाता है, इसलिए इसकी सतह पर आवेश का घनत्व बढ़ेगा। आवेश को घनत्व बढ़ने के साथ साथ अब घनत्व के ऊपर निर्भर होकर के इसका विभव बढ़ेगा। इसका विभव क्या है, तो विद्युत विभव के बारे में हम लोगों ने बात की थी कि प्रति एकांक आवेश विद्युत क्षेत्र में किया गया कार्य विद्युत विभव के बराबर होता है। इसका मतलब यह है कि हम अनंत बिंदु से यदि कोई आवेश लाकर इस आवेश आवेशित पिंड के अंदर डालने का प्रयास करेंगे तो उसके लिए हमें जितना कार्य करना पड़ेगा बाह्य बल द्वारा, वो ही इसके विभव के बारे में बात करेगा। अब जैसे जैसे हम यहाँ पर जो है और अधिक आवेश लाकर डालते जाते हैं, वैसे वैसे इसके विद्युत विभव की मात्रा बढ़ती जाती है और एक स्थिति ऐसी आती है जब इसमें और अधिक आवेश रखने की क्षमता खत्म हो गई हो। ऐसी स्थिति में हम क्या कहते हैं कि वह आवेश वह आवेश जो किसी चालक में एक वोल्ट का विभव बढ़ा दे उसे हम विद्युत विद्युत धारिता कहते हैं। फिर से अब आवेश की वह मात्रा जो किसी चालक के विभव में एक वोल्ट की वृद्धि करने के लिए आवश्यक हो उसे हम उसकी विद्युत धारिता कहते हैं। ये विद्युत धारिता ये बताती है कि आप उस चालक के अंदर कितना आवेश स्टोर करके रख सकते हैं, इकट्ठा करके रख सकते हैं, और उसकी कैपेसिटी से बाहर जब हम उसमें और आवेश डालेंगे तो जिस तरीके से एक बर्तन में पानी भरने के बाद में यदि वो पूरा बर्तन भर जाए तो उसके बाद में पानी बहने लगता है, उसी प्रकार से जब हम इसमें इससे ज़्यादा आवेश डालेंगे तो क्या होगा कि इसके आसपास का जो माध्यम है उस माध्यम का जो है जो परावैद्युतांक है, भाई हम डाई इलेक्ट्रिक के बारे में बात करते हैं, तो इसके माध्यम का परावैद्युतांक उसकी सीमा समाप्त हो जाती है और फिर ये आवेश जो यहाँ पर बहुत ही हाई वोल्टेज में यानी कि बहुत ही ज़्यादा विभव में एकत्रित है वह माध्यम में लीक होने लगता है, माध्यम में फैलने लगता है। तो ये जो है संधारित्र का सिद्धांत, तो भाई हम लोगों ने धारिता के बारे में भी सीखा। अब हम संधारित्र के बारे में सीखने से पहले एक चीज़ देखते हैं कि मान लेते हैं कि भाई ये वोल्टेज जो है वो क्या प्रदर्शित कर रहा है, वह उस कार्य की मात्रा को प्रदर्शित कर रहा है जो हमें अनंत से उस आवेशित पिंड में लाकर डालने में कार्य करना पड़ रहा है। तो जब हम इस आवेश को जो है मान लीजिए ये धनात्मक आवेशित पिंड है और इस धनात्मक आवेशित पिंड को हम बाहर से कोई धनात्मक आवेश Q1 ला कर देते हैं तो इसके लिए हमें बाह्य बल द्वारा कार्य करना पड़ेगा जो इसमें विभव के माध्यम या इसकी पोटेंशियल एनर्जी यानी कि इसकी स्थितिज ऊर्जा के रूप में यहाँ पर एकत्रित होता जाएगा। संरक्षित ऊर्जा है ये बात तो हमें पता है, लेकिन यदि हम इसके पास में कोई ऋणावेशित पिंड रख देते हैं, कोई ऋणावेशित पिंड रख देते हैं, तो अब क्या होगा कि बाहर से जो है जो हम अनंत से कोई आवेश जो कि धनात्मक आवेश है ये लाने का प्रयास कर रहे हैं, इस पर अब दो प्रकार के बल कार्य करेंगे। पहला बल जो यहाँ पर प्रतिकर्षण लग रहा है, क्योंकि हमें कूलम के नियमों के बारे में पता है, तो पहला बल प्रतिकर्षण उत्पन्न करेगा, जबकि दूसरा बल उस उस आवेशित रॉड के कारण आ रहा होगा जो इसे आकर्षित भी करेगा, और इस प्रकार से कुल मिला के लगने वाला बल बल की मात्रा कम हो जाएगी और बल की मात्रा कम होने से कार्य की मात्रा भी कम होगी। इसका मतलब ये है कि <clears throat> विपरीत आवेशित पिंड की उपस्थिति में यहाँ पर विद्युत विभव में वृद्धि उतनी ज़्यादा नहीं होती जितना ये अकेले होने पर होगी। और इसी सिद्धांत के ऊपर जो है हम संधारित्र के बारे में बात करेंगे। आइए देखते हैं, हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र का जो है जब एक समान आवेशित अनंत चादर के लिए जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखी थी, उस समय हम लोगों ने क्या देखा था कि यहाँ से विद्युत बल रेखाएं इस तरीके से निकल रही होंगी, ठीक है, और दूसरी दिशा में भी विद्युत बल रेखाएं निकल रही होंगी। यहाँ पर भी हम विद्युत बल रेखाओं की कल्पना कर लेते हैं। अब इसके बाद में हम क्या देखते हैं कि यहाँ इसके आसपास जब हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी होगी तो हमारे पास में पहले से <coughs> सूत्र है। इसी प्रकार क्योंकि ये ऋण आवेशित है तो विद्युत बल रेखाएं इसके अंदर घुस रही होंगी और इसके कारण भी इसका अपना विद्युत क्षेत्र बन रहा होगा। इसी प्रकार से यहाँ से भी विद्युत बल रेखाएं घुस रही होंगी इसके अंदर। अब हम इसके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र लिखते हैं। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसी अनंत चादर के लिए है E बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट, टू एप्सिलॉन नॉट. अब ये जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, ये हम लोगों ने कहाँ पढ़ा है, पहले अध्याय में। इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में अब हमारे पास में कुल मिला के चार विद्युत क्षेत्र हैं। पहला इसका नाम हम रख देते हैं ई वन, दूसरा इसका नाम हम रख देते हैं ई टू, फिर तीसरा इसका नाम हम रख देते हैं ई थ्री और ये चौथा इसका नाम हम रख देते हैं ई फोर। ठीक है, अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार किसी क्षेत्र, किसी बिंदु पर या किसी भी क्षेत्र में लगने वाले विद्युत बल की तीव्रताएं समस्त विद्युत क्षेत्र रेखा मतलब विद्युत क्षेत्रों के सदिश योग के बराबर होती हैं। मतलब यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र अगर हम मान लें कि यहाँ पर ई वन जो है विद्युत क्षेत्र है, तो ये विद्युत क्षेत्र जो है कैसे, मतलब यहाँ पर जो है कैसे निकालेंगे हम, ई ए लिख लेते हैं इसका नाम। तो ई ए विद्युत क्षेत्र जो है ऐसे निकाला जाएगा कि यहाँ देखिए ये विद्युत क्षेत्र रेखाएं इधर जा रही हैं और ये ई टू विद्युत क्षेत्र रेखाएं विपरीत दिशा में चल रही हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कुल मिला के विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी ई वन धन ई थ्री। और इस प्रकार से यहाँ पर क्योंकि दोनों के परिमाण एक बराबर हैं, हम लोगों ने माना है कि दोनों ही चादरों में जो है विद्युत आवेश का घनत्व सिग्मा है, तो दोनों के परिमाण बराबर हैं, इसलिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र शून्य हो जाएगा। चलिए लिख लेते हैं, विद्युत क्षेत्र यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र जो है शून्य हो जाएगा। फिर यहाँ पर भी देखेंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ पर भी हमको ई फोर, ई फोर उस दिशा में जा रहा है जबकि ई टू इधर आ रहा है, और इसलिए जो है यहाँ पर भी विद्युत क्षेत्र की कुल मिला के तीव्रता शून्य हो जाएगी। लेकिन अगर हम इस क्षेत्र में देखें तो यहाँ आप ध्यान देंगे कि ई टू की भी दिशा वैसी ही है जैसी ई थ्री की दिशा है, और इन दोनों को जोड़ने पर हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन नॉट धन सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन नॉट, और ये दोनों अगर हम मिला दें तो हमको कुल मिला के विद्युत क्षेत्र कितना मिलता है, ये मिल जाएगा ई बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट। अब आपको जो है ये तो पता चल गया। अब हम इस सिद्धांत को लेके आगे क्या बात करेंगे, चलिए आइए देखते हैं। हम समांतर प्लेट संधारित्र की परिकल्पना करते हैं। पहले हम लोगों ने सिर्फ एक सिर्फ एक रॉड लिया, इस रॉड में जो है हम लोगों ने धनावेशित, इसको धनावेशित कर दिया। अब जो है हम क्या करेंगे कि हम इसके विभव की कल्पना करेंगे कि इसकी धारिता कितनी है। इसकी धारिता जो है कितनी होगी, तो हमारे पास सूत्र है C बराबर C बराबर Q बटा वी, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं कि यदि हम इसके बगल में जो है एक अनावेशित पिंड रख दें तो इस अनावेशित पिंड को यदि हम जो है अर्थिंग लगा देते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, प्रेरण होगा और प्रेरण के कारण यहाँ पर ऋणात्मक आवेश उत्पन्न हो जाएंगे, क्योंकि यह जमीन से जुड़ा हुआ है, मतलब इसका जो है अर्थिंग हम लोगों ने कर दी है, इसलिए सारे धनात्मक आवेश नीचे चले जाएंगे और जब तक ये उपस्थित रहेगा तब तक इसकी धारिता में वृद्धि हो जाएगी। इसके बाद में हम लोगों ने फिर कल्पना की कि जितना आवेश यहाँ है उतना ही ऋणात्मक आवेश यहाँ पर भी नजर आएगा, और यदि हम जो है इस अर्थिंग को अब हटा दें और दोनों के दोनों रॉड जो है एक दूसरे के अगल बगल रखे हों तो हम ये देखेंगे कि दोनों में स्थित आवेशों की मात्रा एक बराबर है, जबकि इन दोनों में जो है विपरीत विपरीत आवेश होने के कारण इसकी धारिता में वृद्धि हो गई है। अब हम धारिता में वृद्धि किस इस तरीके के इस प्रबंध को हम क्या कहते हैं, इस तरीके के प्रबंध को हम कहते हैं समांतर प्लेट संधारित्र। अब समांतर प्लेट संधारित्र में आप देखेंगे कि ये एक प्लेट है और इस प्लेट का जो क्षेत्रफल है वो है ए, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर भी एक प्लेट है और उसका भी क्षेत्रफल बिल्कुल बराबर है और वह क्षेत्रफल है ए, ठीक है। इन दोनों के बीच की जो दूरी है अगर हम लोगों ने इसे डी मान लिया तो अब जो है हम यहाँ पर देखेंगे कि इनमें जो है हम कितनी आवे कितना आवेश मतलब इकट्ठा कर सकते हैं, ये बात हमें देखनी है। अब ये आवेश इकट्ठा करने के लिए हमारे पास में दो बातें हैं। पहली बात क्या है, देखिए हम इसमें जो है आवेश घनत्व की बात करेंगे तो Q बराबर सिग्मा गुणा इसका जो क्षेत्रफल होगा, ये आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि सिग्मा क्या है, ये क्षेत्र मतलब ये जो है घनत्व है, और घनत्व की परिभाषा हम लोगों ने क्या देखी है, सिग्मा बराबर Q बटा A होता है। तो इससे तिर्यक गुणा करने से हमको Q बराबर सिग्मा बटा A ये मिल गया। अब अगली चीज़ क्या देखना है, अगली चीज़ हमको यहाँ पर विद्युत विभव के बारे में देखना है। विद्युत विभव को हम किस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं, आपको विभव प्रवणता याद होगी, और विभव प्रवणता में हम लोगों ने देखा था E, E बराबर V बटा V बटा L, या फिर यहाँ पर क्योंकि हम लोगों ने इसके बीच की दूरी D मानी है तो ये हो जाएगा V, V बटा D, और इस तरीके से हम जो है V का मान ले सकते हैं E गुणा D, ये E गुणा D हो जाता है। लेकिन अभी अभी हम लोगों ने क्या देखा है कि ये E का मान हमारे पास में है E बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट, तो हम जो है यहाँ पर E का मान भी रख देते हैं, E बराबर सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट. अब ये पूरी तीनों जानकारियां हम एक साथ इकट्ठी करेंगे और हमें पता है C बराबर Q बटा V। अच्छा, Q के बटे बदले हम लिख सकते हैं सिग्मा गुणा ए, और वी के बदले हम लिख सकते हैं, यहाँ देखिए वी के बदले हम लिख सकते हैं सिग्मा बटा एप्सिलॉन नॉट गुणा डी, तो सिग्मा डी और पूरे का बटा एप्सिलॉन नॉट। अच्छा, यहाँ हमको क्या नजर आता है, यहाँ जो चीजें कटती हैं सबसे पहले तो उनको काट लेते हैं, तो यहाँ पर सिग्मा और ये सिग्मा गया, और अब हम देख सकते हैं ए बटा बी पूरे का बटा सी बटा डी, और इसको हम लिखते हैं ए बटा ए बटा बी गुणा डी बटा सी, और ये ही चीज हम यहाँ उपयोग करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, सी का मान मिल जाएगा, सिग्मा सी का मान मिल जाएगा एप्सिलॉन नॉट ए बटा डी, और ये है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। <coughs> यहाँ तक बात समझ लेने के बाद में हमारे पास में एक और सवाल आता है कि इनके बीच में माध्यम है, और आपने कहा कि माध्यम के आ, की प्रवृत्ति के ऊपर भी जो है किसी संधारित्र की धारिता बदल सकती है, तो यहाँ पर संधारित्र की धारिता किस प्रकार से प्रभावित हो सकती है, इसके लिए हमको जाना पड़ेगा पिछले पेज में। और यहाँ पर जो है हम क्या देख रहे हैं, हम लोगों ने देखा था कि किसी भी आवेशित पिंड के आसपास जो है हम लोग क्या कर रहे हैं कि आवेश को यहाँ से लेके आ रहे हैं और कुल मिला के किए गए कार्य। अब इस कार्य के लिए जो है, ये जो कार्य है इसके लिए हमको बल गुणा विस्थापन करना पड़ता है, और ये बल गुणा विस्थापन में से ये बल जो है इसके लिए हम लोगों ने क्या देखा है, इसके लिए हम लोगों ने आ, कूलम के नियम देखे हैं, जिसमें F बराबर K Q one Q two बटा आर का वर्ग होता है। यहाँ पर K क्या है, इसको अगर हम ठीक से लिखें तो हो जाएगा एक बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पर हो जाएगा Q1 Q2 बटा आर का वर्ग। ये है कुल मिला के कूलम कूलम्ब बल, ठीक है, स्थिर विद्युत कूलम्ब का बल। अब यहाँ पर यदि हम दो आवेशों के बीच के माध्यम में कोई बदलाव करना चाहते हैं, यदि यहाँ पर हम लोगों ने क्या रखा, यहाँ पर हम लोगों ने वायु या निर्वात रखने की बजाय यदि हम लोगों ने इसमें जो है कोई दूसरी चीज डाल दी, जैसे कि सिलिका, जैसे कि लकड़ी या कोई भी दूसरा माध्यम, तो उसका अपना एक परावैद्युतांक के होगा, और उस परावैद्युतांक के कारण यहाँ पर जो बल में बदलाव आएगा वो हो जाएगा one by four pi epsilon naught, और यहाँ पर के का गुणा हमको यहाँ करना पड़ेगा, और फिर जो है क्यू वन क्यू टू बटा आर का वर्ग। इस तरीके से जो है जब हम लोगों ने देखा कि दोनों बलों में जो है जो अंतर होगा वो कितना होगा, तो F बटा F1 या F डैश ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट, नहीं एप्सिलॉन नॉट के बटा एप्सिलॉन नॉट, और इस तरीके से ये कट जाएगा और हमको पता चलेगा कि जो पहले बल था वो बाद वाले बल का जो है के गुना हो जाएगा। इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि किसी भी दो आवेशों के बीच में यदि हम माध्यम में बदलाव करते हैं तो बल जो है के भाग में बढ़ जाता है, यानी कि जो ये जो है निर्वात का बल है और ये वाला बल जो है माध्यम की उपस्थिति में है। तो हम ये देख रहे हैं कि निर्वात का बल जो है वो माध्यम की उपस्थिति का के गुना हो जाएगा यदि परावैद्युतांक के है। अब ये देखने के बाद में हम लोगों को पता चला कि जो है जो कार्य है वो भी जो है के गुना यानी के भाग में बढ़ जाएगा, ठीक है। मतलब हम बोल सकते हैं W डैश बराबर W बटा के। तो जब कुल मिला के कार्य ही बढ़ जा रहा है तो विद्युत विभव के मान में भी जो है क्या परिवर्तन होगा, V डैश बराबर V बटा के। और इस तरीके से जब हम ये जानकारी कहाँ डालते हैं, जब ये हम जानकारी जो है आ, किसी संधारित्र की धारिता के बारे में बोलते हैं तो हमको पता है C बराबर Q बटा V, और V की बजाय जो है क्योंकि हम लोगों ने नया माध्यम डाल दिया तो C जो है वो C ना रह करके C डैश हो जाएगा। और ये भी जो है क्योंकि आवेश तो उसमें उतना ही जाएगा लेकिन विद्युत विभव का मान V डैश हो जाएगा, और ये V डैश जो है किसके बराबर है, ये V डैश जो है यहाँ देखिए आप, ये V डैश जो है V बटा K के बराबर है। मतलब हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, यहाँ पर देख रहे हैं कि ये हो जाएगा Q बटा V बटा K और ये ऊपर चला जाएगा तो हमको पता चलेगा C डैश जो है वो K गुणा C। मतलब जब हम जो है किसी के परावैद्युतांक का जो है माध्यम दोनों प्लेटों के बीच में डालते हैं तब उसकी विद्युत धारिता के गुना बढ़ जाती है। तो बीच में माध्यम डालने से विद्युत धारिता में वृद्धि हो रही है, ये बात हमें समझनी थी और ये बात हम लोगों ने समझ ली। अब संधारित्रों के संयोजन के बारे में बात करते हैं। आप ध्यान देंगे कि यदि हम लोगों ने इस तरीके से संधारित्रों को जोड़ा तो आप जो है क्या देखेंगे कि संधारित्रों को मान लेते हैं इसका नाम C1 है, इसका नाम C2 है और इसका नाम C3 है। तो यहाँ देख रहे हैं कि जैसे ही हम इसे बैटरी से कनेक्ट कर देंगे तो बैटरी से कनेक्ट करते ही इस पर जो है आवेशों का जमावड़ा चालू होगा। यहाँ धनावेशित है तो ये भी प्लेट धनावेशित हो जाएगी। लेकिन हम अब हम क्या देखते हैं कि ये दोनों प्लेटें, भाई आप इन दो प्लेटों के ऊपर ध्यान दें तो ये दोनों प्लेटें मूल रूप से बाहर के सर्किट से पूर्णतः अलग हैं और इसलिए जो है प्रेरण के कारण यहाँ पर जब धनात्मक आवेश की के कारण जो है ऋणात्मक आवेश उत्पन्न होता है तो ये बराबर मात्रा में किसके होगा, जितना यहाँ पर धनात्मक उतना ही ऋणात्मक। और क्योंकि ये जो है अपने आप में एक न्यूट्रल यानी कि अपने आप में पूरे सर्किट से अलग हिस्सा है, इसलिए जितना यहाँ धनात्मक आवेश उत्पन्न होगा उतना ही यहाँ पर ऋणात्मक उत्पन्न होगा, उतना ही यहाँ पर धनात्मक आवेश उत्पन्न हो जाएगा। और मूलतः इस पूरे हिस्से में आवेश की मात्रा कितनी हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। उसी तरीके से अब हम दूसरे हिस्से की तरफ ध्यान देंगे और ये हमारा दूसरा हिस्सा हो गया। यहाँ पर भी प्रेरण के सिद्धांत के कारण ऋणात्मक आवेश और यहाँ धनात्मक आवेश उत्पन्न होगा और ये बिल्कुल उतना ही होगा जितना यहाँ पर धनात्मक आवेश उत्पन्न हुए हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर ऋणात्मक आवेश उत्पन्न होंगे और ये ऋणात्मक आवेश इस बैटरी द्वारा दिए गए होंगे। तो हम अब हम क्या देखते हैं कि इस प्रकार का जब संयोजन होता है तब कुल मिला के आवेशों की मात्रा हर प्लेट के बीच में एक बराबर होती है। अब आवेशों की मात्रा तो जो है हमेशा Q ही रहने वाली है। अगली बात पूछते हैं कि क्या यहाँ पर विद्युत विभव में कोई अंतर आ रहा है, तो बिल्कुल हम देखते हैं यहाँ पर विद्युत विभव में अंतर आ रहा है और यहाँ पर विभव का मान V1, यहाँ पर विभव का मान V2 और यहाँ पर विभव का मान V3 हो जाएगा। अगर ऐसी बात है तो जब हम जो है इन संधारित्रों को जोड़ेंगे तो इनके विभवों को जोड़ना पड़ेगा क्योंकि आवेश एक बराबर है। इसलिए हम देखते हैं कि भाई C बराबर Q बटा V होता है, C बराबर क्या होता है, Q बटा V होता है। और इस तरीके से जो है हम देखेंगे कि अगर हम अगर हम इनको जो है इस तरीके से जोड़ें तो हमको क्या दिखाई देगा, भाई आवेशों की मात्रा एक बराबर है और विभवों की मात्रा जो है वो अलग-अलग है। ठीक है, तो अब हम जो है यहाँ पर जब आवेशों को जोड़ रहे हैं तो आ, आवेश तो एक बराबर है, हम विभवों को जोड़ेंगे तो विभव जोड़ने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, V बराबर Q बटा C हो जाएगा। और हम जो है सभी विभव को जोड़ रहे हैं तो कुल मिला के V बराबर V1 धन V2 धन V3 हो जाएगा। और इस तरीके से यहाँ लिख सकते हैं हम Q बटा C1 धन Q बटा C2 धन Q बटा C3 और C3, और ये किसका मान है, ये यहाँ पर कुल मिला के C, और ये क्योंकि इस समायोजन को सीरीज बोलते हैं इसलिए ये CS हो जाएगा। अब यहाँ से सब सारे के सारे Q को हम क्या करेंगे, उभयनिष्ठ लेकर काट देंगे और हमको सूत्र मिलेगा एक बटा सी एस बराबर एक बटा सी वन धन एक बटा सी टू धन एक बटा सी थ्री, और ये हमारे पास में सूत्र हो गया श्रेणी क्रम में। तो ये जो क्रम है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम श्रेणी क्रम कहते हैं। ठीक है, और श्रेणी क्रम में जो है जो समायोजन होता है वो इसी प्रकार से होता है। चलिए हम लोगों ने ये बात समझ ली, अब हम बढ़ेंगे आगे। आगे बढ़ने के बाद में हमें क्या दिखाई देता है, आगे देखते हैं। श्रेणी क्रम का समायोजन, हमें सूत्र लिखना है एक बटा सी एस, एक बटा सी एस बराबर एक बटा सी वन धन एक बटा सी टू धन एक बटा C three and so on. अब हम देखेंगे समांतर क्रम का संयोजन क्या होता है। समांतर क्रम में हम लोगों ने प्लेटों को कुछ इस प्रकार से जोड़ा कि इनके सभी धनात्मक प्लेटें एक साथ और इनकी सभी ऋणात्मक प्लेटें एक साथ हमें नजर आ रही हैं। अब आप लोगों का सवाल आ रहा होगा कि क्या ये सीखना जरूरी है, तो मैं आपको उत्तर दे दूं कि सीखना बहुत जरूरी है और उसका कारण यह है कि आपसे परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब मान लीजिए इसका जो है, इसका इसकी धारिता C1, इसकी धारिता C2 और इसकी धारिता C3 है, तब भी अब हमको क्या नजर आ रहा है, क्योंकि सारे के सारे धनात्मक प्लेट एक साथ जुड़े हुए हैं और सारे के सारे ऋणात्मक प्लेट एक साथ दूसरी तरफ जुड़े हुए हैं और ये जो है कुल मिला के बैटरी से जुड़ता है, इसलिए जितना विभवांतर यहाँ पर बैटरी का दिखाई देगा उतना ही विभवांतर हर एक प्लेट के बीच में होगा। क्या इनमें आवेशों की मात्रा समान है? बिल्कुल नहीं, इनमें आवेशों की मात्रा अलग-अलग है। यहाँ पर Q1 आवेश मिलेगा, यहाँ पर Q2 आवेश मिलेगा, यहाँ पर Q3 आवेश मिलेगा। तो इस तरीके से आवेशों को जोड़ने के लिए हमारे पास में सूत्र क्या है, भाई हमको सारे आवेश जोड़ना है तो Q बराबर Q1 धन Q2 धन Q3, इस तरीके से हम लोगों ने आवेशों को जोड़ा। लेकिन C बराबर Q बटा V होता है, या इससे हम बोल सकते हैं कि Q बराबर CV होता है, इसलिए हम क्या करेंगे CV, और ये C क्योंकि जो है ये पैरेलल यानी कि समांतर संयोजन है, इसलिए CP बराबर C1V धन C2V धन C3V, सारे के सारे V हैं, हम उभयनिष्ठ निकालेंगे और ये वाले V को काट देंगे। इससे हमको सूत्र मिला CP बराबर C1 धन C2 धन C3 and so on. ये हमारा समांतर क्रम में संयोजन का सूत्र बन जाता है। तो इस प्रकार से आपको समांतर क्रम में और श्रेणी क्रम में दोनों प्रकार के संयोजन में जो है आ, इनका जो है फलन निकालना आना चाहिए। दूसरी बात क्या है कि इससे जो है आपको आंकिक प्रश्न पूछे जाएंगे जिसमें समांतर और श्रेणी क्रम दोनों का समायोजन होगा, लेकिन वो चीज़ें जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर रहे होंगे तब हम देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आज का ये वीडियो तो समाप्त होता है, यहाँ पर हम लोगों ने ये सारी चीज़ें देखी। आगे के वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, हम आगे के वीडियो में देखने वाले हैं कि किस प्रकार से ऊर्जा संरक्षित की जाती है और किस प्रकार से ऊर्जा का ह्रास होता है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को जरूर बताइए कि यहाँ पर आपकी परीक्षा की पूरी तैयारी की जा रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।